अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके की कोरोना वायरस संकरमण को फैलने से रोकने में यह बहुत सहयक सिद हुआ हमने देखा था कि इस सब्ता के शुरुआत में जब प्रथार मंतिर नेरेंद्र वोधी का राज्यों के वक्योंतिरी के साथ समभाद हुआ था तो यह बात निशकर से एक निकल कर सामने आया था कि लॉक्टाउन से देश को लाब हुआ है लेकिन अब सरकार को जान की चिंता करनी है जहान की चिंता करनी है तो इसी दिए लॉक्टाउन पार्ट 3 में कुछ रियायते भी हैं लेकिन एक बात गौर करने लाइक यह है कि लॉक्टाउन पार्ट 1 पार्ट 2 की तरह है लॉक्टा जो भी जिले आते हैं, उसमें किसी तरह की कोई रियायत नहीं दी गई है, कोई छूट नहीं दी गई है, सरफ जो एसेंचेल सर्विसेस से जुड़े जो लोग है, या जो ग्रोसरी शॉप्स हैं, जाए मेडिकल शॉप्स हैं, इन सब को ही खुलने के अनुमती होगी, और इन ग्रीन जोन में जरूर कुछ रियाते दी गई हैं, जैसे कि 50% सवारी के साथ जो बसे हैं, सरकारी बसे कोई चल सकेंगी, इसके अलावा कुछ जगों पर 50% करमचारियों के साथ दुकाने त्यादी खुल सकेंगी, लेकिन सिनेवा घर हो, चाहे मौल्स हो, चाहे पप्स हो, ये सब पूरे देश में बंध ही रहेंगे, 17 मई तक इस बारे में बोशना कर दी गई है, के दरी ग्रह मंत्राले के और से, और ये चीच साफ की गई है, कि जो ग्रामीड चेत्रों में जो उद्योगों को अनुवती दी गई थी, काम करने की, किसानों को अनुवती दी गई वो जानी रहेंगी, और जो खास वर पर हम देखे, ग्रामीड आबादी चुकी अभी तक इन सबसे अचुती रही है, कोरोना वारेस के संक्रमणिक के वहाँ पर ज्यादा मामने नहीं दीखेंगे, इसलिए वहाँ पर रियायते ज्यादा हैं, लेकिन ग्रीन जोन पर पूरी के वाद करें, ग्रीन के वाद करें, उसमें उनको शामिल किया है, और हर सप्ता इनकी समीक्षा होगी, कोई औरेंज जोन ना वह हो सकता है, और जो सकता है, जो एनकी जोला जिन पर जरीय है, कोरुइनador को हराने का जो प्रकलप लेकर आगे चल रही उसी का ही एक ये मिल का पथर फेस्टर complete होता दिख रहा था ठीक है लोगों को परशानियां हुई है लोगों को काफी हतक की परशानियां हुई है में सरकार्णने उनका झीरे देर समधान निकालने का छूट का प्रावगान लेकर आ रही है अब जान है से जहान है कि जो बात करें तो खासवार पर करब बात करें ग्रामीर छेतर में तो लगबक 40 प्रतिशक जो उध्योग है वो खुल चुके हैं वो काम कर रहे हैं तो यह एक बड़ी बात है खासवार पर अर्थवस्ता के लेकिन रेस्टोरेंट्स बढ़ रहेंगे होटल बढ़ रहेंगे इन सब कीचियों की बिल्कुल पाबंदी रहेंगी जैसा पहले चल रहा था वैसा ही है कुछ राची पहले बढ़ा चुके थे लोक्टाउन की अवधी को दो सुकता के लिए लेकिन केंटर के तरफ से उम्र के बच्चे हैं वो बाहर ना निकले क्योंकि इनकी जो इविनिटी पावर्स हैं वो थोड़ी कम जोर होती है और इसी लिए इनको खत्रा जाता रहता है और अभी तक जो भी मृत्कों का अगड़ा सामने आया है उसमें सरवाधीक जो संख्या है वो 60 से उपर के लोग कर दिए लिएगा है झाला जावर्स हाई नाट तक भी मृत्कों का नाटा है ईनकी जो बाहर नाटाई एविनिटी कर लंता है और अभी तक ऑटग़ां का पार प्ठावादर को युषर को भी मृत्वश्श और बाहर बाहरा सामने जो खत्सरीए